नितीज कुमार नाराज है जेडियू असहज है चिराग पासवान अब भी खेल से बाज नहीं आ रहे हैं खेल अब भी वो कर रहे हैं जिस नेता ने कहा कि मोदी मुसलमानों के दुस्मन है मोदी भगवान है क्या इमाम गजाली से पूरा के जिला देक्ष और उन पर कारवाई कि हिम्मत नहीं जुटा सके चिराग पासवान को सफाई देनी पड़ी है और चिराग पासवान साथ तलब किये गये थे अब तो मतिहानी की सीट जेडियू की सिटिंग सीट्ट जेडियू के पास विधायक हैं वो राजकुमार सिंग खेल तो नितीज कुमार भी कर सकते हैं नुकसान हमारा भी हो सकता है तो इसी वज़ा से चिराग पासवान एक बार फिल गुल दस्ता लेकर मुखमंत्री आवास पहुच गए नमस्कार दे इंडिया टॉप देख रहे हैं मैं हुआ आपके साथ बिर्जो सिंग चर्चा होगी चिराग पासवान और नितीज कुमार की मुलाकात हलाकि मुलाकात कोई मामूली मुलाकात नहीं बताय जा रहा है आम तोर पर तस्वीर देखेंगे तो भई यह कोई बड़ी नितीज कुमार काफी नराज है और चिराग इसी नराजी जनकारी मिलते ही आननफानन में गुलास्ता लेकर नितीज कुमार के पास मिलने के लिए पहुचते हैं अब इसे एक मिस्तरा पत्रकार है आप इन सब चीजों को खबर कर रहे हैं और चीजों को देख रहे हैं चिरा बिल्कुल गुलस्ता लेकर पहुंच जाते हैं और सबसे पहले तो दर्सकों को यह बताना पड़ेगा कि भाई चिराग पासवान की तरफ से या उनकी पार्टी की तरफ से इस मुलाकात को क्या बताया गया है तो उनकी पार्टी की तरफ से कहा गया कि भाई देखिए चिराग पासवान जिस विभाग के मंत्री हैं उस विभाग की जो योजनाय हैं उसको बिहार में जमीन पर उतारना है मुख मंत्री नितिसकुमार से इस पर चर्चा हुई है और पच्छी मंगाल में जो बिहारी चात्रों के साथ या बिहारी उकों के साथ जो घटना हुई है उसको ले कही जा रही है विर्जु कहा जा रहा है कि बोड और निगम में हिस्सेदारी चाहते हैं चराग पासवान और भी बहुत सारी चर्चाएं हैं लेकिन जो जानकारी निकल कर आ रही है पुक्ता तोर पर और जो जानकारी हमारे पास है आपके पास भी वही जानकारी है मैं जानता कुमार के साथ क्या किया सब जानते हैं लेकिन छोटे-छोटे खेल चिराग पासवान अभी कर रहे हैं और एक खेल तो हो रहा है तिरुहुत असनातक कुमारे खेला कर सकते हैं खेला कर रहे हैं कर नहीं सकते हैं अगर नहीं खेला कर रहे हैं तो क्यों नहीं राकेश रोसन से कुद को अलग कर देते कि नहीं यह हमारी पाटी का हिसा नहीं है और पाटी खुद को उनसे अलग करती है और राकेश रोसन जो कर रहे हैं वो गलत कर अभी तक तो चिराग पासवान ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा, आपने देखा कि खेला तो बीजेपी के साथ भी किया, मोदी के साथ भी किया, जिस नहता ने कहा कि मोदी मुसलमानों के दुस्मन है, मोदी भगवान है, क्या, इमाम गजाली सेखपुरा के जिलाद्यक्ष और उन जिनको कारण बताओं नोटिस मिला, उनकी पद से मुक्ति या पाटी से मुक्ति तै होती है, इमाम गजाली अपवाद में हैं, इमाम गजाली ऐसे इकलोते हैं, जिनको कारण बताओं नोटिस देकर छोड़ दिया गया, इक अंदर कुछ तो बात है, संबंध है, संबंध है और ऐसे तमाम तरीके के बयान दे, बारतीर जंता पाटि के मीडिया प्रभारी को नो सिखुआ बता दें, उनके खिलाब मुर्चा खोलते, तो क्या ये गले से उतरती है बात कि बिना चिराग पासवान की सहमती से, बिना उनके संरक्षन या बिना उनके सह सह को हो रहा है, तो कि अभिसेग जासे हमारी बात हुई फोन पर जाहिर है कोई अपने पत्ते नहीं खोलता या इस उन्होंने कहा कि नहीं कोई बात नहीं है इंटर्नल मामला है उनकी पार्टी का अगर कोई चुनाओ लड़ रहा है तो निर्दली चुनाओ लड़ेगा ऐसी बात हुई के साथ वो एक तरह से लोग कैंपेंड में लगे हुए हैं तो जाहिर है उनके संग्यान में भी बात है मुखमंतरी नितीश कुमार तक भी बात पहुची है तो चिराग पासवान को सफाई देनी पड़ी है और चिराग पासवान साइद तलब किये थे मुखमंतरी देने के है कि मोधी की मुसीवत बढ़ा रहे है बीजेपी की मुसीवत बढ़ा रहे हैं ऐसा कोई नहीं है हमारा इजादा वसा नहीं है तो अमिट साथ के बाद अब नितीश कुमार के सामने उनको सफाई देनी पड़ी है और एक नाराजगी और है आप जानते हैं कि चिराग पूरा जेडियू लड़ी थी 2020 के विधानसवा चुनाओं में अब जाहिरे इमाम गजाली भी लड़े थे लेकिन अब तो आप एंडिये में हैं तो आप कैसे एलान कर सकते हैं कि इमाम गजाली लड़ेंगे अभी तो बीजेपी जेडियू भी नहीं कर रहे हैं कि हम यह सीट लड़ेंगे तो जाहिरे इसको लेकर भी बीजेपी और जेडियू के अंदर नाराजगी है तो अब चिराग पासवान डेमेज कंट्रोल में जुटे हैं नितीश कुमार को मनाने में जुटे हैं और चिराग पासवान यह समझ रहे हो साइद कि खेल जादा बढ़ाया निती जी को फोन कर दिया कि भाई देखिए खबरें चलने लगे कि लालों ने फोन किया उसके बाद गिरबतारी हो गई तो क्रेडिट लेने की कोसिस भी कि भाई देखिए हम बहुत गंबीर हैं बिहारी चात्रों पर कारवाई हों मुखमंतरी से जाकर मिले हैं उनसे चर्चा कि यह लगातार वो मांग करी रहे थे तो यह भी दिखाने की कोसिस है तो यह सारी चीजे हैं परदे के पीछे मुलाकात की जो वजह है वो सायद ही है परदे की पीछे चिराग पास्वार नतिश कुमार की मुलाकात की पूरी कहानी क्या है अब इसे एक मिस्तरा जो पत्रकार को जो है वह एसास हो जाता है कि आखिर मुलाकात का पूरा कहानी क्या था और क्यों मुलाकात हुई थी चुकि चिराग पास्वान नतिश कुमार के साथ खेला कर चुके 2020 में और वह एक बाफिर से दोराना चाहते हैं तिरो असनां तक से चुनाओ होने वाला है और ऐसे मैं लेकिन उसी सीट से राकेश रौसन परदेश उपाधक्ष लोचपार आमिलास के हैं वह न सिर्फ दावेदाली किये हैं बलकि मैदान में कूद गए हैं और वह पाटी के बैनर तले सब कुछ कर रहे हैं और इस बात कि सिकायत नितिश कुमार तक पहुंची थी नितिश कुम काफी नराज से चिराग पासवन से हैं और रात करन फारन में गुलतस्ता लेकर नितिश कुमार के नराज्वी के फिफट्म करने के लिए पर देखने वाली बात दोगी कि चराग क्या राकेश रोसन पर कारवाई करते हैं या फिर पर्दे के पीछे एक बाफुर से खेला करने की कहानी गड़ रहे हैं आपकी क्या रहा है आप अपने डाय को कमेंट्स बॉक्स पर रखिए अगर आपने चैनल को यूटूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लिजे फेस्बूक पर देखें तो पेज को लाइक और फॉलो कर लिजे